हेलो स्टूडेंट्स, laplace transform के बत्तीसवें लेक्चर में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम लोग laplace transform का फोर्टीन्थ Question लगाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। Question है find the Laplace transform of this function. अब ये एक इंटीग्रेशन का फॉर्म है, तो हमें इस पूरे के पूरे फंक्शन का laplace transform निकालना है। ठीक है, तो बहुत आसानी से हो सकता है। पहले हम लोग इस फंक्शन को एफ ऑफ टी मान ले रहे हैं। F of t equals to zero से टी वन माइनस ई का power minus two x d x. ठीक है, इसे इंटीग्रेट करने की कोशिश करते हैं। वन का इंटीग्रेशन आप जानते हैं एक्स होता है, माइनस ई के पावर माइनस टू एक्स का क्या होगा, ई का power minus two x divided by minus two, और इस पर लिमिट लग जाएगा, इस पर लिमिट लग जाएगा क्या, ज़ीरो से टी। ठीक है, तो ये हो जाएगा पहले एक्स, ये माइनस इस माइनस से जाके प्लस हो जाएगा, तो एक्स प्लस ई का power minus two x divided by two, limits zero से टी। अब क्या होगा, जहाँ जहाँ पे x है वहाँ वहाँ पे t आ जाएगा, अपर लिमिट पुट करेंगे है ना, तो ये जाएगा t प्लस ई का power minus two t divided by two. ठीक, अब लोअर लिमिट ज़ीरो रखेंगे, तो जब ज़ीरो आप इस x के जगह रखेंगे तो ज़ीरो हो जाएगा, और ज़ीरो जब इसके जगह रखेंगे ये पूरा का पूरा टर्म वन बाई टू हो जाएगा, तो आंसर आएगा माइनस वन बाई टू, क्योंकि जब भी लोअर लिमिट रखते हैं तो आगे माइनस आता है। ठीक है, तो जीरो रखने पे इस पूरे फंक्शन की value minus one by two हो जाएगी, सॉरी वन बाई टू हो जाएगी, माइनस इसलिए आएगा क्योंकि आप लोअर लिमिट रख रहे हैं। ठीक है, तो एक्चुअली में देखा जाए हमारा जो ये फंक्शन है उसकी वैल्यू ये है, तो हमें एक्चुअली में देखा जाए तो इस फंक्शन का laplace transform निकालना है जो कि हलवा है। हमें laplace transform निकालना है एफ ऑफ टी का। ठीक है, मतलब laplace transform हमें निकालना है टी प्लस ई का power minus two t divided by two minus one by two का। अब जानते हैं अलग अलग करके laplace transform निकाला जा सकता है, तो हम लोग टी का अलग निकाल लेंगे प्लस ई के power minus two t divide by two का अलग निकाल लेंगे, minus Laplace transform of half अलग से निकाल लेंगे। ठीक है, तो टी का laplace transform क्या जाएगा, टी सॉरी टी नहीं रहेगा, टी एस में बदल जाता है ना, ये हो जाएगा one factorial divided by s का पावर टू, है ना, टी का पावर वन है ना, तो वन का फैक्टोरियल प्लस एस का पावर टू हो जाएगा, क्योंकि वन बढ़ जाता है पावर। आपको याद होगा मैंने पढ़ाया laplace transform of टी का पावर एन, जो कि होता है n factorial divided by s का पावर एन प्लस वन। ठीक है, और ये फॉर्मूला तब काम करता है जब एन की वैल्यू क्या हो, इंटीजर हो। जब एन की वैल्यू फ्रैक्शन होगी तो उस केस में हम लोग alpha beta gamma function use करते हैं, है ना। अब इसका laplace transform कैसे निकालें, पहले एस टू को बाहर निकाल लीजिए तब ना निकाल पाएंगे। तो जाएगा plus one by two Laplace transform of e का पावर माइनस टू टी, ठीक है, माइनस हाफ का laplace transform क्या हो जाएगा, वन बाई टू एस हो जाएगा। ठीक है, नंबर का जो भी ट्रांसफॉर्म होगा नीचे एस लगा दीजिएगा। जैसे यहाँ पे अगर वन बाई टू है तो वन बाई टू और साथ में एस लगा दीजिएगा, आंसर आ जाएगा। इस टाइप का क्वेश्चन मैंने करवाया है। इसका भी एक फॉर्मूले से हो जाएगा Laplace transform. Laplace transform of e का पावर ए टी, इसका फॉर्मूला होता है one by s minus a, ठीक है। तो ये जाएगा one by s square plus one by two, ये हो जाएगा वन बाई एस, यहाँ पे टी के आगे माइनस टू है तो ये जाएगा minus minus two minus one by two s, ठीक है। फॉर्मूला मिटा दे रहा हूँ, उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। ये फॉर्मूला हटा दे रहा हूँ, जगह कम है ना। तो ये जाएगा one by s square plus one by two, फिर one by s plus two हो जाएगा minus one by two s, ठीक है। ये हमारा आंसर है। आप देख सकते हैं बहुत ईजी था। आपको पहले क्या करना था, इस वाले फंक्शन का Laplace transform निकाल के, सॉरी इस वाले फंक्शन को इंटीग्रेट करके फिर Laplace transform निकालना था, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। समझ में आया तो अच्छी बात है, कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।